चलिए आज हम बनाएंगे मिक्स फ्रूट सेवई, जो custard sevai भी बोलते हैं। ये बहुत टेस्टी बनता है। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। चलिए recipe शुरू करते हैं। सबसे पहले दिखा देती हूँ, यहाँ पे मैं कस्टर्ड पाउडर ले ली हूँ। एक गिलास दूध है, एक छोटा कप यहाँ पे मैं ले ली हूँ। सेवई, ये पैकेट वाला सेवई है। फ्रूट में मैं सेब ली हूँ, केला, आम है पके हुए, अंगूर है, अनार है। इन सभी को मैं छोटे छोटे पीस में कट कर ली हूँ। यहाँ पे दो चम्मच मैं कस्टर्ड पाउडर ले ली हूँ, तो दो बड़े चम्मच इसमें हम दूध डाल देते हैं। अब इसका हम गाढ़ा सा घोल बना लेते हैं। इसमें बिल्कुल भी गुलठिया नहीं रहना चाहिए। तो ये देखिए दोस्तों, एकदम स्मूथ घोल बनकर हो गया है तैयार। तो चलिए आगे की recipe शुरू करते हैं। कढ़ाई में रख दी हूँ, हो गया है गरम। आधा चम्मच इसमें हम घी डाल देते हैं। एक छोटा कप इसमें हम ये बारीक वाला सेवई डाल देते हैं। सेवई को हमें लाल अच्छे से भूनना है। ये देखिए सेवई अच्छे से लाल फ्राई हो गया है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं प्लेट में। वही कढ़ाई में साफ़ करके रख दी हूँ। एक गिलास इसमें हम दूध डाल देते हैं। मीठे के हिसाब से यहाँ पर मैं एक कप शक्कर डाल देती हूँ।
दूध को हम चलाते हुए ये उबाल आने देते हैं। ये देखिए दूध में उबाल आ गया है। और दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, नीचे एक लाइक का बटन दिया हुआ उसे प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दो कुटी हुए इलायची का दाना डाल देते हैं। अब ये जो हम custard और दूध का घोल बनाए थे ना, ये घोल भी हम दूध में डाल देते हैं। तो अब हम इसे चलाते रहेंगे, दो मिनट तक के इसे हम पकाएंगे। तो ये देखिए हल्का गाढ़ा हो गया है, तो इसे हम और गाढ़ा कर लेते हैं। तो दोस्तों ये दो मिनट हो गया है पकाते हुए, अच्छे से गाढ़ा हो गया है। तो गैस को बंद कर देते हैं और फ्राई किया हुआ इसमें हम सेवई डाल देते हैं। और दोस्तों इसे हम 20 सेकंड के लिए या हम 25 सेकंड के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं ताकि ये हल्का सा ठंडा हो जाए। तो ये देखिए दोस्तों कुछ ही सेकंड में ये हल्का सा ठंडा हो गया है और भी गाढ़ा हो गया है। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैं एक बाउल ले ली हूँ, कटे हुए सभी फ्रूट डाल देते हैं। फिर से हम सेवई ऊपर से डाल देते हैं, फिर हम इसमें कटे हुए फ्रूट डाल देते हैं, फिर इसके ऊपर हम सेवई डाल देते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं फ्रूट थोड़ा सा ज़्यादा डाली हूँ, आप चाहे तो कम भी कर सकते हैं। मैं इसलिए डाली हूँ क्योंकि मेरे बच्चों को फ्रूट बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसलिए मैं डाल दी हूँ। तो लीजिए दोस्तों, custard फ्रूट sevai बनकर हो गया है तैयार। इस तरह बनाकर खाएं। चैनल पे नए हैं तो mere channel ko subscribe कर लीजिएगा। इसी तरह nai nai video dekhne ke liye mere channel ko support करिएगा, शेयर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।